आप जल्दी में हैं, कोई बात नहीं, आपके लिए मैंने सारी best Amazon Prime Day deals को एक लिस्ट में डाल के उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर ऊपर ही दिया है। आप उसे डाउनलोड करें और उसमें से बेस्ट डील्स अपनी पसंद के हिसाब से चुन लें। और अगर आप जल्दी में नहीं हैं तो अगले 25 मिनट खर्च करिए अपने पच्चीस हज़ार रुपये खर्च करने से पहले। हेलो दोस्तों, welcome to my channel vmone। मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा best TV that you can buy in the Amazon Prime Day Sale 2021। दोस्तों, ये वीडियो मेरे बाकी सभी वीडियो से बिल्कुल ही अलग होने वाला है क्योंकि मैं इसके अंदर डिटेल्ड स्पेसिफिकेशंस की बात नहीं करूंगा। मैंने हर अपने वीडियो में डिटेल स्पेक्स बताए हैं, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में पिक्चर क्वालिटी, उसके डील प्राइस, प्रोज और कॉन्स के बारे में बताऊंगा ताकि आप एक सही और इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें एक टीवी खरीदने का। मैं इस वीडियो के अंदर 32 और 43 Inch के प्रीमियम और बजट दोनों सेगमेंट के सभी टाइप के टीवीज़ को कवर करने की कोशिश करूंगा और आपको एक सही गाइडेंस देने की कोशिश करूंगा। At the end of the day पैसा आपका है और चॉइस भी आपकी, मैं सिर्फ सजेशन दे सकता हूं। दोस्तों, हमेशा की तरह ये वीडियो भी किसी ब्रांड से स्पॉन्सर्ड नहीं है क्योंकि हम इस चैनल पे किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाते। मैं आपको Amazon Prime Day के साथ-साथ फ्लिपकार्ट की सेल की डील्स भी इस वीडियो में बताऊंगा। एज ऑलवेज दोस्तों, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इन सभी प्रोडक्ट्स के जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, मेरे अफिलिएट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। अगर आप उन्हें यूज़ करके अपनी परचेस करेंगे तो आपके प्राइस को चेंज करे बिना इस चैनल की बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। लेकिन उससे पहले भी आपको दो बातें और याद रखनी है। आप Amazon Prime Day Sale का फ़ायदा तब उठा सकते हैं जब आप एक प्राइम मेंबर हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले एक प्राइम मेंबरशिप लेनी चाहिए अगर आप एक प्राइम मेंबर नहीं हैं तो। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे पहला लिंक वो ही दिया है और दूसरा लिंक जो आपको मिलेगा वो है Amazon Prime Day की सारी डील्स का। उसमें आपको फ्लिपकार्ट की डील्स के भी लिंक मिलेंगे। आप उस लिस्ट को डाउनलोड करके एक साथ टीवी के अलावा बाकी सभी चीज़ों की डील्स के लिंक भी चेक कर सकते हैं। वो भी मेरे अफिलिएट लिंक्स हैं। उन्हें यूज़ करने पे आपके लिए प्राइस ज़रा सा भी चेंज नहीं होगा, लेकिन इस चैनल की फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा हेल्प होगी and I will be really grateful to you. सबसे पहले हम बात करते हैं 32 Inch के बजट टीवीज़ के बारे में। आज से कुछ महीनों पहले जो 32 Inch के अंदर 15,000 रुपीस से नीचे टीवीज़ लॉन्च हुए थे, आज वही टीवीज़ 18 से 19,000 रुपीस कॉस्ट करते हैं। This is really unfortunate, लेकिन अब यही प्राइसेस हैं।
Prime day sale के अंदर आप जो टीवी फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज के आसपास खरीद सकते हैं वो है मी टीवी होराइजन। इस टीवी के अंदर आपको 8 बिट VA D-LED panel देखने को मिलेगा जिसकी पीक HDR brightness 200 nits तक जाती है। Xiaomi आपको इस पे देता है 1 ईयर की प्रोडक्ट वारंटी और 2 इयर्स की extra warranty on the panel. Xiaomi ये कभी भी डिक्लेयर नहीं करता कि वो इस टीवी के अंदर VA panel दे रहे हैं। उनके हिसाब से वो VA या फिर IPS दोनों में से कोई भी panel as per their availability dispatch आपको कर सकते हैं, लेकिन 99% लोगों को VA panel ही रिसीव होता है और मैं उसी की picture quality की बात करता हूं आपके साथ। इस टीवी के अंदर आपको अच्छी picture quality मिलती है, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। आपको बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट कलर्स देखने को नहीं मिलेंगे और बहुत ज़्यादा फीके कलर भी देखने को नहीं मिलेंगे। ये बिल्कुल बेसिक टीवी है, इसके अंदर आपको सारे स्मार्ट फीचर्स देखने को मिलेंगे, वॉइस असिस्टेंट मिलेगा, ब्लूटूथ की सपोर्ट मिलेगी, इसके स्पीकर्स भी अच्छे हैं, normal which is not extraordinary. इसीलिए एक बिल्कुल फ्लैट टीवी है, something like very basic TV जिसे आप किसी भी टाइम खरीद के गलती नहीं करेंगे। अब इस टीवी के प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं। ये टीवी बहुत ही अच्छे ऑप्टिमाइज्ड ओएस के साथ आता है। मी टीवी फोर ए के अंदर आपको बहुत ज़्यादा लैग मिलते हैं ओएस के अंदर, लेकिन इस टीवी के अंदर वही लैग ख़त्म कर दिए गए हैं। इसमें आपको पैचवॉल 3 ओएस मिलता है which is very good, और इसके अंदर आपको बाकी सारे स्मार्ट फीचर्स भी देखने को मिलेंगे which is again very good in this price range. इसके कॉन्स की बात करें तो इस टीवी के अंदर आपको बहुत कम ब्राइटनेस मिलती है which is just 200 nits, और किसी टाइप के HDR format की आपको सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगी। These are the cons of this TV. ये टीवी prime day सेल से पहले 17,900 रुपीस का कॉस्ट कर रहा था, लेकिन इस समय ये 15,500 रुपीस का आपको कॉस्ट कर सकता है। लिंक मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसे ज़रूर चेक करें। और अब हम बात करते हैं इस टीवी की ऑल्टरनेट ऑप्शन की। Alternate option is none other than Nokia TV, जो आपको लगभग इसी कॉस्ट पे इस समय कॉस्ट करेगा, अप्रॉक्सीमेटली 15,500 रुपीस। लेकिन नोकिया और Xiaomi के अंदर क्या फ़र्क है? नोकिया टीवी के अंदर आपको ब्राइटनेस ज़रूर ज़्यादा मिलती है, लेकिन नोकिया का service backup is not as good as Xiaomi service backup. Xiaomi के सर्विस पार्टनर्स के साथ टाई अप्स और अरेंजमेंट्स थोड़े से ज़्यादा हैं, इनफैक्ट सिग्निफिकेंटली ज़्यादा हैं, बट नोकिया के काफ़ी कम हैं। That is the only difference. आपको इन दोनों टीवीज़ में से जो भी अच्छा लगे, क्योंकि दोनों सेम प्राइस पे हैं इस समय, मैंने आपको दोनों के लिंक दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इन दोनों में से कोई भी लेके गलती नहीं करेंगे।
32 इंच प्रीमियम टीवीज की बात करें तो prime day सेल पे लेने के लिए मेरी पिक रहेगी सैमसंग का टी ई फोर्टी ए। इस टीवी के अंदर आपको 8 bit V A D LED panel मिलता है जिसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस चली जाएगी 280 निट्स तक और इसके अंदर आपको 4 लाख इस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशो देखने को मिलेगा, यानी इस टीवी के अंदर आपको जबरदस्त कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलने वाला है। Deep blacks and rich colours are actually present in this TV. ये बहुत शानदार टीवी है फॉर द पिक्चर क्वालिटी और आप इसे किसी भी रूम में लगाएंगे तो आपको बहुत ही जबरदस्त कलर्स देखने को मिलेंगे। याद रहे इसके अंदर आपको वाइडर व्यूइंग एंगल्स देखने को नहीं मिलेंगे, ये एक बेसिक प्रॉपर्टी है वीए पैनल की। सैमसंग आपको इस पे देता है 1 ईयर की प्रोडक्ट वारंटी और एक्स्ट्रा 1 ईयर की warranty on the panel. 18,750 rupees cost करता था ये Samsung TV prime day sale से पहले, लेकिन इस समय आप इसे खरीद पाएंगे 17,500 रुपीस का। आप इस सैमसंग टीवी को कंपेयर करें बजट टीवीज के साथ जो इस समय 15 टू 16,000 रुपीस के आपको कॉस्ट करेंगे, और आप डिसाइड करें कि आपको कौन सा टीवी लेना है। चॉइस इज कंप्लीटली योर्स, मैं सिर्फ आपको प्रोज एंड कॉन्स बता सकता हूं। इस टीवी के अंदर आपको एक H D M I E A R C 2.1 port मिलता है और अगर आपके पास एक प्ले स्टेशन है या फिर एक डॉल्बी एटमॉस साउंड बार है तो इस टीवी के साथ कनेक्ट करने के बाद आपको एक्सेलेंट रिजल्ट्स मिल सकते हैं। इसके अंदर आपको बहुत शानदार पिक्चर क्वालिटी मिलती है, इसकी कॉन्ट्रास्ट रेशो पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा अच्छी है जिससे आपको डीप कलर्स और डार्क ब्लैक्स देखने को मिलेंगे इस टीवी के अंदर। But there are two cons, rather three. इस टीवी के अंदर एक यूएसबी पोर्ट आता है और हेडफोन जैक नहीं है। और तीसरा कॉन ये है फॉर सम पीपल कि ये टाइजन ओएस के साथ आता है, इसके अंदर आपको एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं देखने को मिलता है, इसमें गूगल प्ले स्टोर आपको नहीं मिलेगा। अगर आपको वैसा कोई अरेंजमेंट चाहिए तो आपको या तो कोई एंड्रॉयड बॉक्स या फिर फायर स्टिक लगानी पड़ेगी। These are the cons and these are the pros. Choice is completely yours. ये टीवी इस समय 17,500 रुपीस का कॉस्ट कर रहा है और बाकी टीवीज आपको लिंक मैंने दिए हैं, इस टीवी के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप सभी को चेक करें और सोच समझ के डिसीजन लें। अब बात करते हैं सैमसंग के इस टीवी की ऑल्टरनेट ऑप्शन के बारे में। अगर आप एक 32 इंच के अंदर प्रीमियम टीवी लेना चाह रहे हैं और बजट की आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपको देखना चाहिए सोनी का W six one zero three model, जो कि इस समय आपको 25,500 रुपीस का कॉस्ट करेगा और prime day सेल से पहले इसी टीवी का प्राइस 29,000 रुपीस था। आपको अगर बजट की प्रॉब्लम नहीं है तो लिंक मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इससे अच्छी picture quality 32 inch size के अंदर आपको किसी टीवी के अंदर देखने को नहीं मिल सकती।
अब हम बात करेंगे 43 Inch साइज के अंदर Full HD TVs के बारे में और prime day सेल पे मेरी पिक रहेगी सैन्यो काइजन 2020 मॉडल। इस टीवी के अंदर आपको 8 बिट VA D LED panel मिलता है और इसकी पीक HDR brightness चली जाती है 300 निट्स तक। इस टीवी के अंदर आपको 4000:1 का कॉन्ट्रास्ट रेशियो मिलता है एंड 512 माइक्रो डिमिंग जोन्स भी मिलते हैं। This is a fantastic TV. आप माने या ना माने, नोकिया टीवी Full HD और Sanyo Kaizen Full HD TV I think ये सेम पैनल्स के साथ आते हैं विद माइनर चेंजेस। पैनासोनिक और नोकिया की पार्टनरशिप कई और अप्लायंसेस के अंदर है एंड I think इस टीवी के अंदर भी सेम पैनल्स यूज हुए हैं, क्योंकि नोकिया टीवी 43 Inch साइज के अंदर भी आपको 512 माइक्रो डिमिंग जोन्स मिलेंगे, लगभग इतनी ही ब्राइटनेस और इतनी ही कॉन्ट्रास्ट रेशो मिलेगी, थोड़े से चेंजेस करे गए हैं। पैनल दिखने में भी बहुत अच्छा है, इसकी picture quality भी काफ़ी शानदार है। किसी को भी इसके पैनल की कलर क्वालिटी, ब्लैक्स, इससे कभी भी कंप्लेंट देखने को नहीं मिलेगी। The only thing is that this is VA panel. आपको वाइडर एंगल पे थोड़ा सा कलर और ब्राइटनेस लॉस देखने को मिलेगा। ये बेसिक प्रॉपर्टी है किसी भी VA panel की, इसे आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, लेकिन ये पैनल काफ़ी अच्छा है। सैन्यो यानी पैनासोनिक आपको इस पे देता है 1 ईयर की product warranty. Sanyo Kaizen TV approximately 25,500 rupees का कॉस्ट कर रहा था prime day सेल से पहले, लेकिन इस समय आप इसे खरीद पाएंगे 24,000 रुपीस का, जो कि एक काफ़ी अच्छा प्राइस है इस टीवी के हिसाब से। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं। इस टीवी के अंदर आपको 512 माइक्रो डिमिंग जोन्स देखने को मिलते हैं, which is a very good thing. इसमें आपको अच्छे कलर्स और डीप ब्लैक्स देखने को मिलेंगे because of the micro dimming, और ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन माइक्रो डिमिंग को आप लोकल डिमिंग समझने की गलती ना करें। ये एक budget Full HD TV है, आप इससे वैसा ही रिजल्ट एक्सपेक्ट करें, बट उस हिसाब से ही ये एक अच्छा फीचर है जो इस टीवी में दिया गया है। अब कॉन्स की बात करते हैं। इसमें आपको सिर्फ थ्री जी बी यूजेबल स्टोरेज मिलेगी। ये एक थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग बात है, लेकिन आप एक यूएसबी लगा के आप इसकी स्टोरेज भी इंक्रीज कर सकते हैं और एक्सटर्नली इसमें ऐप्स भी डाउनलोड कर सकते हैं through USB. But, uh, a con is a con. इस टीवी के अंदर आपको एक सिंगल बैंड वाईफाई सपोर्ट मिलेगी। ये मेरे हिसाब से एक कॉन है। अगर आपके लिए नहीं है तो इसके लिंक मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसे ज़रूर चेक करिए। और इसकी alternate option is none other than Nokia TV Full HD. उस टीवी को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। पैनासोनिक और नोकिया दोनों के सर्विस नेटवर्क के अंदर थोड़ा सा फर्क ज़रूर है। नोकिया के टाई अप, सर्विस टाई अप्स थोड़े से कम हैं, पैनासोनिक यानी सैन्यो काइजन के थोड़े से ज़्यादा हैं। That is the only difference. दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। दोनों ऑलमोस्ट सेम ही प्राइस पे इस समय आपको मिल रहे हैं। नोकिया का प्राइस अप्रॉक्सीमेटली 24,500 रुपीस है इस समय। आप दोनों को कंसिडर करिए और दोनों को चेक करिए।
अब बढ़ते हैं अपनी मेन स्ट्रीम 4K TVs की कैटेगरी के ऊपर और 43 Inch साइज के अंदर prime day पे मेरी एक पिक रहेगी, वो है हाईसेंस का A seven one F TV. इस टीवी के अंदर आपको 8 bit F R C V A D LED panel देखने को मिलता है और इसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस चली जाएगी 400 निट्स तक। इस टीवी के अंदर आपको H D R ten, H L G और डॉल्बी विजन तीनों की सपोर्ट देखने को मिलेगी। और ये एक बहुत ही शानदार पैनल है, मैंने बहुत बार इसे टेस्ट किया है, यहाँ पे अनबॉक्स भी किया है और ये बहुत ही बढ़िया टीवी है with a fantastic contrast ratio, very deep blacks and very vibrant and rich colours. इस टीवी के पहले लॉट में बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम्स आई थी, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग इश्यूज देखने को मिले थे, लेकिन उसके बाद से जो भी लॉट्स आ रहे हैं उसमें ब्लीडिंग इश्यूज बहुत ना के बराबर हो चुके हैं। This is a fantastic TV. इस टीवी को आप सिर्फ तब कंसिडर करें जब आपके रूम में बहुत कम लाइट हो या फिर डायरेक्ट सनलाइट ना पड़ती हो। अगर आपके रूम में डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है तो आपको एक आईपीएस पैनल का टीवी लेना चाहिए। ये एक वीए पैनल का टीवी है, इस बात का खास ख्याल रखें, क्योंकि आपको जो डीप ब्लैक्स और रिच कलर्स इसमें से देखने को मिलते हैं वीए पैनल होने की वजह से वो सनलाइट पड़ने पे आपको दिखने बंद हो जाएंगे। इसलिए इसे आप उस सिनेरियो में ही कंसिडर करें। हाईसेंस आपको इस पे देता है 1 ईयर की प्रोडक्ट वारंटी। 32,000 रुपीस का कॉस्ट करता था Hisense A seven one F Prime Day sale से पहले, लेकिन इस समय आपको ये मिल सकता है 30,000 रुपीस का। Now let's talk about pros and cons. ये एक अच्छा टीवी है, बहुत शानदार पैनल के साथ आता है। इसमें आपको डीप कलर्स और डार्क ब्लैक्स देखने को मिलेंगे, जो एक अच्छे वीए पैनल की बेसिक प्रॉपर्टी होनी चाहिए और वो इसमें है। There is no doubt about it. आपको यही सेम पैनल तोशिबा टीवी और वीयू प्रीमियम, वीयू अल्ट्रा इन सब में देखने को मिलेगा, because Hisense ही वही टीवीज बना रहा है और इनको दे रहा है, वीयू को दे रहा है, और तोशिबा टीवी डिवीजन तो है ही हाईसेंस के पास। तो बेसिकली ये सारे टीवीज बिल्कुल सेम है। आपको जो इनमें से सस्ता मिल रहा है इस समय आप वो खरीदिए, आप कुछ अलग नहीं खरीद रहे, तीनों चारों एक ही टीवीज हैं। Now let's talk about cons. इन सभी टीवीज के एक ही कॉन्स हैं, इन सब में H D M I two point one E A R C port है ही नहीं। आप आज एक टीवी खरीद रहे हैं, अज्यूम करके हैं, करते हैं कि शायद वो 5 साल तक चलेगा, और 5 साल तक आपके पास H D M I two point O port का एक टीवी है, 2.1 पोर्ट आपके पास नहीं है। That is the biggest con according to me. और हाईसेंस के सर्विस नेटवर्क के टाई अप्स इतने ज़्यादा नहीं हैं, उनके क्लेम्स बहुत बड़े हैं, 16,000 नेटवर्क, अ, स्टेशंस, लेकिन वो लोकल, अ, सर्विस नेटवर्क हैं और लोकल टेक्नीशियंस के साथ उन्होंने टाई अप करे हैं, जो कि एक्चुअल सर्विस नेटवर्क नहीं है।
Establish brands के मुकाबले में हाईसेंस का नेटवर्क अभी काफ़ी वीक है। These are the two cons. और अगर हम हम बात करें इसकी ऑल्टरनेट ऑप्शन की, तो ऑल्टरनेट ऑप्शन आपको सिर्फ एक आईपीएस पैनल का टीवी ही लेना चाहिए, क्योंकि वीए पैनल के अंदर इस प्राइस रेंज में this is the best TV. आप मुझसे 10 बार और पूछेंगे, मैं तब भी आपको हाईसेंस ही रेकमेंड करूंगा। और इस समय आईपीएस पैनल के अंदर जो बेस्ट टीवी है वो मेरे हिसाब से है L G U M seven two nine zero. Forty three inch size के अंदर आपको ये थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का कॉस्ट कर रहा है। मैं आपको मोटोरोला जी एक्स प्रो भी बोल सकता था, जिसकी कीमत अप्रॉक्सीमेटली थर्टी और थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के बीच में होगी, लेकिन three to four thousand rupees extra खर्च करके आप एल जी का आईपीएस पैनल टीवी ले सकते हैं। Motorola Z X Pro 43 inch के अंदर भी आपको L G I P S panel ही मिलता है। लेकिन थिंक अबाउट दिस सिनेरियो, आपके पास दो टीवीज हैं, एक मोटोरोला जो एल जी का पैनल लगा रहा है और एक एल जी जो ऑब्वियसली अपना पैनल लगा रहा है। दोनों आईपीएस पैनल हैं। आप किसका टीवी ज़्यादा लेना पसंद करेंगे, प्रोवाइडेड ऑलमोस्ट कॉस्ट सेम हो? Three four thousand rupees L G का टीवी महंगा है, लेकिन अगर मैं आपकी जगह होऊंगा तो मैं एल जी का ही टीवी खरीदूंगा। This is my choice, आपके ऊपर मैं अपनी चॉइस थोप नहीं रहा। दोनों लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, आपको जो टीवी लेना है आप वो लीजिए, choice is completely yours. 43 inch के अंदर अगर आप एक प्रीमियम टीवी लेना चाहते हैं तो आपके लिए prime day सेल में बेस्ट ऑफर रहेगी सोनी का एक्स सेवेंटी फोर मॉडल। इस टीवी के अंदर आपको 8 bit plus F R C V A D LED panel मिलता है, जिसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस चली जाती है 340 निट्स तक। और इस टीवी के अंदर आपको एच डी आर टेन और एच एल जी की सपोर्ट भी देखने को मिलेगी। ये एक बहुत शानदार टीवी है। लास्ट ईयर के एक्स सेवेंटी फोर हंड्रेड एच का ही सेम पैनल यूज हुआ है इसके अंदर। उसकी भी पिक्चर क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा शानदार थी। इसमें कुछ छोटे मोटे ट्वीक्स करे गए हैं 2021 में। सबसे मेजर और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टीवी में ब्लूटूथ का इंक्लूजन। सोनी के किसी भी पहले के टीवी के अंदर आपको ब्लूटूथ कंपैटिबिलिटी नहीं मिलती थी, आप उससे सिर्फ कीबोर्ड और माउस अटैच कर सकते थे, हेडफोन्स या फिर ईयरफोन्स नहीं। लेकिन अब ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप सोनी के इस एक्स सेवेंटी फोर के अंदर हेडफोन या फिर ईयरफोन या कोई भी और ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं, and that is a fantastic thing. ये एक बेसिक चीज़ है जो हर टीवी के अंदर होनी ही चाहिए और वो अब इस टीवी के अंदर है। इस टीवी के अंदर आपको बहुत ही शानदार कलर्स देखने को मिलेंगे और ट्राई लुमिनस डिस्प्ले सोनी के जो टर्म है वो देखने को मिलेगा।
इस टीवी के अंदर आपको motion flow X R one hundred technology भी देखने को मिलेगी। ये बेसिकली MEMC technology है जो सोनी की अपनी बनाई हुई टेक्नोलॉजी है। And let me tell you, it really works. MEMC ये बहुत शानदार तरीके से काम करती है इस टीवी के अंदर और आपको मोशन ब्लर के अंदर बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट तो नहीं, लेकिन हाँ बहुत हद तक कंट्रोल्ड दिखता है। And that is a very good thing. Sports या फिर किसी और फास्ट एक्शन सीन को देखते समय आपको इस टीवी में हर सीन को देखने में मज़ा आएगा। कलर्स और ब्लैक्स की कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सोनी ने इसमें बहुत अच्छे कलर्स और डीप ब्लैक्स दिए हैं because of the V A panel. Sony आपको इस पे देता है वन ईयर की प्रोडक्ट वारंटी एंड वन ईयर की extended warranty on the panel. 58,000 rupees का कॉस्ट करता था Sony X seventy four Prime Day sale से पहले, लेकिन इस समय आपको ये 54,000 रुपीज़ के आसपास कॉस्ट करेगा सभी टाइप के डिस्काउंट्स लगाने के बाद, and that is a very good price क्योंकि एक्स सेवेंटी फोर हंड्रेड एच जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी का मॉडल है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से नीचे कभी भी नहीं गया। और इस टीवी के अंदर आपको जो एडेड फीचर्स मिल रहे हैं लास्ट ईयर के ट्वेंटी ट्वेंटी मॉडल से वो काफ़ी अच्छे हैं and they are worth paying for four thousand rupees. इस टीवी के प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इस टीवी के अंदर आपको शानदार कलर्स और डीप ब्लैक्स देखने को मिलते हैं। सोनी की picture quality is next to none. इस टीवी के अंदर आपको motion flow X R one hundred technology देखने को मिलती है जो कि MEMC technology है एंड इट रियली वर्क्स. इस टीवी के अंदर आपको बैफल स्पीकर्स मिलते हैं जिनकी साउंड प्रोड्यूस होती है स्क्रीन पे वाइब्रेशन करने से, and this is a fantastic technology, very good technology. And इससे ऑडियो बहुत शानदार प्रोड्यूस होता है। डू नॉट एक्सपेक्ट कि आपको सिनेमा हॉल वाली फील आ जाएगी। ट्वेंटी वॉट के स्पीकर से आपको ये फील कभी भी नहीं आ सकती। लेकिन एक नॉर्मल टीवी के स्पीकर्स की अगर बात करी जाए तो उसमें ये स्पीकर्स अच्छे हैं। इस टीवी के अंदर आपको ब्लूटूथ की इंक्लूजन मिलती है, which is again I told you it's a very very good addition, हर टीवी में होना ही चाहिए because this is something which is very basic that we need now. अब बात करते हैं कुछ कॉन्स के बारे में। इस टीवी के अंदर आपको डॉल्बी विजन की सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगी। This is a disappointment for those people जो डॉल्बी विजन कंटेंट बहुत ज़्यादा देखते हैं। Let me clear one more fact. कुछ लोग मुझसे कमेंट में पूछते हैं कि मैं डॉल्बी विजन मूवीज़ को डाउनलोड करके उसे अपनी यूएसबी से चला के देखना चाहता हूँ, क्या मैं देख पाऊँगा इस टीवी में? आप इस टीवी में नहीं, किसी भी टीवी में ये डॉल्बी विजन मूवी नहीं देख पाएंगे। डॉल्बी विजन यूएसबी से सपोर्ट नहीं होता, so try and understand that. इसी तरह से डॉल्बी एटमॉस भी यूएसबी से सपोर्ट नहीं होता। सो Dolby Vision support इस टीवी के अंदर नहीं है। इस टीवी के अंदर H D M I two point one E A R C port भी नहीं है, आपको H D M I two point O ports मिलेंगे। This is again a very big disappointment. Sony इस टीवी को अपनी बजट रेंज मानता है, इसलिए इसमें 2.1 जिसको वो प्रीमियम फीचर मानता है वो नहीं दिया गया। I think it is not good, but the TV is very good. अगर आपको H D M I two point one की खास ज़रूरत नहीं है तो आप इस टीवी को ज़रूर कंसिडर करिए। बहुत अच्छा टीवी है और इसके लिंक्स आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। अब बात करते हैं इस टीवी की ऑल्टरनेट ऑप्शन की, और alternate option is none other than Samsung का ए यू ई सेवेंटी यानी क्रिस्टल प्रो। उसके अंदर आपको वो कमियां नहीं मिलेंगी जो सैमसंग के अंदर मिलती हैं, जैसे H D M I two point one E A R C port उसके अंदर आपको मिलता है। मैंने इस टीवी की अनबॉक्सिंग भी करी है और उसका लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक कार्ड आ जाएगा, उसे क्लिक करके आप देख सकते हैं। इस टीवी के अंदर आपको अच्छी picture quality मिलती है, ब्लैक्स भी अच्छे हैं, कलर्स भी अच्छे हैं, लेकिन इसके अंदर भी, सैमसंग टीवी के अंदर भी आपको डॉल्बी विजन की सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगी। और सैमसंग टीवी की एक कमी अगर आपके लिए हो तो वो ये है कि वो टाइजन ओएस के साथ आता है, जबकि सोनी टीवी आपको एंड्रॉयड ओएस के साथ मिलता है, यानी गूगल ओएस के साथ आपको मिलता है और लेटेस्ट गूगल ओएस है। Choice is yours, money is yours. दोनों के मैंने लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप सोच समझ के फैसला करिए। दोस्तों भूलिएगा मत कि prime day की सारी डील्स मैंने prime day लिस्ट में डाली हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। उस लिस्ट को डाउनलोड करके आप वो सारी डील्स डायरेक्टली चेक कर सकते हैं। और कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में। और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं prime day पे किसी भी परचेज से रिलेटेड, तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपका जवाब 24 आवर्स के अंदर दूंगा ही दूंगा, ताकि आप उस डिस्काउंट को मिस ना करें और आप अपना मनचाहा प्रोडक्ट खरीद पाएँ। और मैं आपको मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.